हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल तो कैसे हैं आप लोग आई होप एक दम मस तूंगे मैं भी एक दम मस तूंट आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं और मैं आज चुकी हो मॉर्निंग वॉक करके और भारोर यह बहुत ज्यादा गर्मी बिल्कुल भी हावा नहीं टो देख नेल रहा है और ममी ब्लूझ लेकर और मैं है रखा द़ॉह बना नहीं हो रहा रहा है परिसर कूकर में ह कि टेघ रहा है ममी ने सा कॉछ बनाएंगे साहत से आज़ रेरी मुमी, अज़ आज आपने खिसके साथ चुणिस दाल केस्ट आज़की पिरे, यह नहीं चुणिस्टनि नया चुणिस मुममे का, पाप अगली गरम पानी कर देए, ऑनने आप अपने बाल में पापधे दिया घ्या टे पानी गरम कर पेरो, प अगरा ने बश्राइम की पर जो के इसे प्रड़ कर देता है इसके बाद बनाते लोग गैस पर जला के बनाते बनाते दना ठाहिए लोग इसमें लादे घरता है उमाल के है तो जाका ममता को ढगा जुक आँ भी लगिया इफ इसका सुप्सुप करने पर हमारी करें ती वी बन यह टमाटर टमाटर तो बहुत सारे लगे हुए हैं हमारे पेड़ पे टमाटर के मतलब और यह बुजी चुहा बोलते हैं साथ इसको ममी ने बोया था एक दिन जो व्लॉग में देखा होगा आप लोग ने वो है और इत्तुसी भिंडी भी होरके हमारे पेड़ पे बहार अभ अपर अपर अच्पा के रगर का में से उपपर भंगूल और मैंने देख लिया त्यूंकि मैं ये भट लेके आई थी उपड़ से उसके अंदर रखावा था भंगूल और ममी अब जारी है नहाने के लिए और टैंग हो रहा है ग्यारा क्योंकि अभी तह ममी भार खेत पे ल और लगर के ममी बोल रहे है पर अभी छोटी चोटी है तो साइद दो चार दिन में तोड़ेगी और मैना धो चुकियो एक दम बस अभी बस नाहां के आयो थोड़ देर पहले और मच्छी के कांटे और मच्छी का सुर्रा इदर ही रखर का डौंगे में लालू आज आया है जोम याद अभी तक तो आया है नहीं है अक्ताया इस पहले चाहां दिन में रहता जिसंट उसको लगकर एक उसने अना ही नहीं है जिसनी रखा रहे गाना उस दिन आये पिरू और यहां हो रही है ही बनने के त्यारी आया येशान दद ध़ीयों सब्सक्रण है एक पानि पे वह पापा दुकान से लेका है थे और यह मलाई जिसकी मुम्मी अभी घी बनाएगी छोलेगी फिर नौड़ी बनाएगी नौड़ी बनाएगी गी बनाएगी और यहां पुरा फिल्टर का पानी भैच चुका है तो उसको साप करेंगा तो इसको ताटेंगे हम फ्रूट बन र गड़वाल की फेमस डीस है मतलब गड़वाल में फहुत ज्यादा बनाएगी बनाएगी दाल और जो कुमाओं में भी बनाए जाती है आप उत्राखंट की बोल सकते हो उसको तो मैंने तर सारी तयारी कर दिये ये रे भट जो कि मैंने धुल दिये हैं इनको अच्छे से और को सूख चुका है इसका पानी तुकि इनको तेल में डालना है तो गिले निढ़ सकते सुके डालेंगे तो इसमें सपेद भी है काले बीए तर प्याज अपधर ग्रसा कुपेश और यह मुम्दी की घी की कर्ची मामी ने इंदा रखी है और यह टमाटर, थोड़ा साई काट कम नहीं रखना है क्योंकि हमने भट को फ्राइ करना है तो रिपाइंड गरम हो चुका अब इसमें डालेंगे हम भट तो अब हमने भट को भूनना है जब अच्छे से बुच जाएंगे तब हमको निकालेंगे और अभी बट मलब जब थोड़ी से भून जाएंगे और उनमें दरार से चले जाती है फोड़े ब्राउन से हो जाता है सब निकालना है हमने जलाने नहीं है देखते रहना है कि कई भट जलना जाए तो भूनना शुरू हो चुक है भट जो कि तड़क तड़क करने के आवाज आरी होगे आप लोगो तो भट भून चुक है हमारे अब इनक की तो डालीघ मैं अध्णा पेज का प्याज का दो चुक है हमारा नाटा और तमाटर भूनने के लिरे हम ढालीए तोड़ा सा नमक मैं गवन चुक है हमारे अब इसमें डाली गया हम भट आटा गें हुंका कि थोड़ा सा सब भूनेगे होसा ब्रॉावन होने दिए आटेगो फिर उसके बार डालेंगे मिसमें थोड़ा सा पाणी आप फिर उसके बार मशाली हो दो हाटेव मेनगेम इसमें यृए पाहलेंगे पाणी डालेंगे मसाले तक छामीन लाल मिर्च, जीरा पाउडर, गरम मसाले, चन किंग, सबको मिक्स कर देंगे हैं अच्छे से, उसको थोड़ी देर ऐसी छोड़ देंगे और अच्छे से उबलने देंगे, बॉयल होने देंगे मतलब, फिसके बाद देखेंगे, तो बन चुके हमारी भटके चिट पॉनी, और आप देख सकते हैं, तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छे लग रही है देखने में, कम से कम से 20-25 मिनट बॉयल होने देना है, मतला बच्चे से थड़कने देना है, जो भी बोलो, तो बाद आप देख सकते हैं, कुछ ऐसा वने गई, और आप इसमें डालेंगे हैं धनिया जो कि मैं काड़ चुकी हूँ जो कि ये डाल दिया है मैंने थोड़ा सा और डालींगे तो बन चुकी हमारी भटकी चिड़कॉणी और आई होप आपको अच्छी लगी होगी भटकी चिड़कॉणी की रेसिपी मैं ऐसी तरह के से बनाती हूँ और आपको आई वो बहुत पसंद आई होगी है, अगर आपको पसंद आई होगी तो कमेंट सेक्षन में जरूर बताना कि आपको कैसी लगी और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें वीडियो और आप कमेंट करके ये भी बता सकते हैं कि आप किस तरीके से बनाते हैं और मामी ने घी की कड़ाई खाली कर दिया, इसका घी डबबे में डाल दिया है और ये बाद में निकालके लालू गले रखेंगे हम, पर लालू सुबह से आया है निया तो उसके मच्छी भी ऐसी रखी हुई है, इधर बन चुका चावल, पुदर जैसे कि आप लोगो ने टो अधान के खाना हो, और मैं आपको मिलूंगे, आप सीदा साइज शाम को, ममी का देको काँ बैठिय है, खुरसी है भाई इसे बैठ जाओ, पाहा बैठियो हुआ हूँ हुआ है भाई, अबभा प्या हुँ हुआ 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 है जट वालय में चल जाओ अंदर से जब अंदर पंखे किया वह जादा अच्छी आ रही है वॉम्मी लोग जाने लग गहें घुमने अल लालू मच्छी खाके आराम से लेटा पड़ा है अब लालू किसी देख रहा है पर अभी इसको ओन दिया ममे ने जो घी बनाया तो घी कन निकाल रहा है क्योंकि अब अच्छी खा रहे है इस ले तो जाके अब लोग का रात का खाना और ममें पापा भी चले गए सोने के लिए और ममता जार के भी एसी वाले रूम में क्योंकि हम वहीं सोते हैं तो अब मैं भी जारी हूं अब लोग करें तो आई होप आपको आज का व्लोग अच्छा लगा हो तो लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल और कमेंट करके जरूर बताए कि आपको आज का व्लोग कैसा लगा तब तक लिए बाई गाईस गुट नाइट